Welcome to clinical knowledge and medicine. पिछली वीडियो में हमने पदार्थ विज्ञान के द्रव्य के बारे में पढ़ा था। आज की इस वीडियो में हम द्रव्य के अन्य भेद को लेकर ही कंटिन्यू करेंगे। सबसे पहले आता है कि द्रव्य को जो है हम डिवाइड करते हैं कि उसका ओरिजिन कैसे हुआ है, तो योनि भेद से और इसका उस, उसका ओरिजिन कैसे हुआ है। तो द्रव्य जो है वो ओरिजिन के बेसिस पे तीन तरह का होता है। जांगम या फिर जांतव द्रव्य जो जंतुओं से या फिर जो चलत्व प्राणियों से प्राप्त होते हैं। जंगम का मतलब होता है चलत्व, तो जो चलत्व प्राणियों से उत्पन्न होते हैं उनको हम जांतव कह देते हैं। फॉर एग्जाम्पल कस्तूरी है, दूध है, दूध गाय से प्राप्त होता है, गाय चलत्व है तो वो जांगम में आ गया। उसके बाद है, बाद है औद्भिक या फिर वानस्पतिक द्रव्य जो हमें वनस्पति से प्राप्त होते हैं। वनस्पति जैसे कि वो द्रव्य जो पृथ्वी को फोड़कर बाहर निकलते हैं, कोई भी प्लांट आ गया इसके अंदर, बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, गोदूम है या बावला, कुछ भी एग्जाम्पल हो सकते हैं। उसके बाद है भौम या फिर पार्थिव जो पृथ्वी के अंदर से मिलते हैं, ठीक है, तो वे द्रव्य जो भूमि से निकलते हैं, उदाहरण के रूप में जैसे गंधक है, पारा है, धातु है, मेटल है, नॉन मेटल है, कुछ भी हो सकता है। उसके बाद प्रयोग भेद से कि हम जो है वो द्रव्य को यूज़ कैसे करते हैं, तो हम दो यूज़ कर सकते हैं कि या तो हम उनको एज अ मेडिसिन यानी कि औषध द्रव्य मान लें या फिर हम उनको आहार द्रव्य मान लें। औषध द्रव्य कब मानेंगे कि भाई जब शरीर में जितने भी गुरुवादी गुण हैं उन सभी की भाई ये कमी जो है उसकी पूर्ति कर देंगे। उसके बाद आहार द्रव्य कैसे मानेंगे कि जितनी भी रसादि धातुएं हैं उनका हमारा पोषण कर देंगे तो हम उनको आहार द्रव्य की कैटेगरी में मान लेंगे। फिर नेक्स्ट है रसभेद से। अब द्रव्य जो है वो छः तरह का होता है। एक्चुअली स्कंद का मतलब जो होता है उसका मतलब होता है एग्रीवेशन। तो मधुर स्कंद का मतलब हुआ जिस द्रव्य के अंदर मधुर का एग्रीवेशन है। अब कोई भी जो द्रव्य होता है ना उसके अंदर छः के छः रस प्रेजेंट होते हैं, मधुर, अम्ल, लवण, तिक्त, कटु, कषाय, छः के छः रस है। बट एक रस जो होता है ना वो डोमिनेटिंग होता है, वो मधुर भी हो सकता है, वो अम्ल भी हो सकता है, वो लवण, कटु, कषाय, तिक्त कुछ भी हो सकता है। तो जब मधुर स्कंद मतलब कोई ऐसा द्रव्य है जिसके अंदर छः के छः रस प्रेजेंट है लेकिन उसके अंदर मधुर रस जो है वो ज़्यादा प्रेजेंट है तो वो मधुर स्कंद है। अम्ल स्कंद, लवण स्कंद, कटु, तिक्त स्कंद, इस तरीके से हमारे छः तरह के हो सकते हैं। फिर नेक्स्ट हमारे पास आता है, एक टेबल दी हुई है, मतलब एक चार्ट दिया हुआ है, इसमें हम बहुत इजीली याद कर सकते हैं द्रव्य और उसके दूसरे तरह के भेद को। तो हमने सबसे पहले पिछली वीडियो में पढ़ा था कि द्रव्य वो दो तरह का होता है, नित्य या फिर कारण द्रव्य और अनित्य या फिर कार्य द्रव्य। तो नित्य द्रव्य में हमने दो चीज़ें पढ़ी थी, मूर्त जिसकी स्ट्रक्चरल फॉर्म है और अमूर्त जिसकी स्ट्रक्चरल फॉर्म नहीं है, लाइक पृथ्वी, जल, तेज, वायु, मन और आकाश, काल, दिशा और आत्मा अमूर्त में आ गई। फिर अनित्य में हमने चार चीज़ें पढ़ी थी, पृथ्वी, जल, तेज और वायु, और इसमें हमने अगेन दो चीज़ें पढ़ी थी कि जिसके अंदर कॉन्शियसनेस है, जिसके अंदर नहीं है। कॉन्शियसनेस सिर्फ अंदर से है तो अंतश्चेतन, वो उस चीज़ को व्यक्त कर सकता है, अपनी कॉन्शियसनेस को बता सकता है, फीलिंग्स बता सकता है, तो बाह्य अभ्यंतर चेतन, ठीक है। फिर उसके बाद हमने निरेंद्रिय मतलब जिसके अंदर कोई भी कॉन्शियसनेस नहीं है, तो वो दो तरह की पढ़ी थी, खनिज और कृत्रिम पढ़ी थी।
उसके बाद जो हमारा आज का टॉपिक था कि द्रव्य के अन्य भेद, तो उसमें हमने तीन चीज़ें अब तक पढ़ ली कि ओरिजिन के बेसिस पे तीन तरह का होता है, जांगा, मौद्भिक और भौम। प्रयोग भेद से दो तरह का होता है, औषध या फिर आहार, और रस भेद से छः तरह का होता है, मधुर, अम्ल, लवण, तिक्त, कटु, कषाय। फिर उसके बाद हमने एक क्राइटेरिया बोर आ गया कि दोष कर्म और स्वस्थ वृत्त भेद से कि भाई ये दोषों के ऊपर कैसा प्रभाव डालता है, स्वास्थ्य के ऊपर कैसा। तो जो दोष प्रशमक होता है वो वो क्या करता है, दोषों का प्रशमन करता है, ठीक है। धातु प्रशमक धातु का करता है, स्वस्थ कारक जो स्वास्थ्य के लिए हितकर होता है, ठीक है। तो दोष कर्म और स्वस्थ वृत्त के भेद से तीन तरह के द्रव्य हो गए। अब आहार द्रव्य से बारह तरह के हो गए। शूक दाने मतलब जो नुकीले होते हैं, लाइक चावल है, जौ है, धान है, ठीक है। शमीदन है, मांस, शाक, फल, हरित मध्य, जल, गौरस, इक्षु, गन्ने का रस, कृतान और आहार उपयोगी। तो इस तरीके से उन्होंने बारह तरह की बता दी। अब सुश्रुत ने क्या किया, इन्हीं बारह को तीन ग्रुप में डिवाइड कर दिया। द्रव्य वर्ग जो द्रव्य की कैटेगरी में आते हैं, अन्न वर्ग जो अन्न की कैटेगरी में आते हैं, और कर्म भेद से कि उनका फंक्शन क्या है, उस भेद से उन्होंने तीन चीज़ों में डिवाइड कर दिया, द्रव्य, अन्न और कर्म भेद से, ठीक है। अब दोष कर्म और स्वस्थ वृत्त भेद से हमने उस टेबल में पढ़ लिया कि तीन तरह के होते हैं, दोष प्रशमक, धातु प्रशमक और स्वस्थ कारक। आहार भेद से हमने पढ़ लिया कि बारह तरह का होता है। और फिर सुश्रुत ने क्या किया, इन्हीं को तीन चीज़ों में डिवाइड कर दिया, द्रव्य वर्ग, अन्न वर्ग और कर्म भेद से, ठीक है। इतना तो ईजी था। उसके बाद आता है कि कार्य द्रव्य की उत्पत्ति। अब जितने भी आकाश आदि कार्य द्रव्य थे ना, उन्हीं से सारे चेतन और अचेतन कार्य द्रव्य उत्पन्न होते हैं। तो कार्य इतना हम जानते हैं कि जितने कारण द्रव्य होते हैं उसी से कार्य द्रव्य उत्पन्न होते हैं। तो इसमें इसमें क्या क्या आता है, इसमें आता है पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, परमाणु रूप से, और आकाश जो है वो व्यापक रूप से जड़ तत्वों की उत्पत्ति करता है। इसी में उपादान कारण होता है, और काल और दिशा जो है वो निमित्त कारण होते हैं, ठीक है। तो ये हमारी जितनी चीज़ें आ गई, पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, ये परमाणु रूप से, और आकाश जो है वो बहुत ज़्यादा मात्रा में व्यापक रूप से जड़ तत्वों की उत्पत्ति में उपादान कारक होता है, और काल और दिशा जो है वो निमित्त कारण होते हैं। तो जब उपादान और निमित्त कारण के साथ आत्मा और मन का संयोग होता है, तब चेतन द्रव्य की क्या हो जाती है, उत्पत्ति हो जाती है। तो कार्य द्रव्य की उत्पत्ति एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये अच्छे से समझ आ जाना चाहिए, ठीक है। आज के इस वीडियो को हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। आने वाली वीडियोस में हम पंचमहाभूत के बारे में समझने की कोशिश करेंगे। Thanks for watching.